Hi friends, welcome to scooly. स्वागत है आपका हमारे चैनल scooly पर। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आ आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर वीडियो देखने के बाद आपको वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक कीजिए और कोई भी डाउट अगर रहता है वीडियो में तो वीडियो मतलब जो भी टॉपिक हम पढ़ाते हैं उसके रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में हमसे आप वो टॉपिक पूछ सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है टाइप्स ऑफ डिमांड और demand elasticity. वो हम जो है पढ़ेंगे आज अच्छे से, elasticity पूरी पढ़ेंगे और टाइप्स ऑफ डिमांड जो है वो पढ़ेंगे। इससे पहले अगर आपने पहली वीडियो नहीं देखी है जिसमें लॉ ऑफ डिमांड पूरा कवर किया है और टाइप्स ऑफ गुड्स वगैरह, तो वो आप पहले देख लीजिए और फिर ये वीडियो भी देख लीजिए, आपको चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी। तो बिना वक्त ज़ाया किए हुए चलिए स्टार्ट करते हैं टाइप्स ऑफ डिमांड्स। ठीक है, कि डिमांड कितने किस्म की होती है। पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था कि डिमांड होती क्या है कि अगर कोई बंदा लेना चाहता है, मतलब कोई भी कंज्यूमर है और वो कोई चीज़ खरीदना चाहता है, यानी एक विलिंगनेस है, वो खरीदना चाहता है, और दूसरा साथ साथ वो एबल्ड भी है, मतलब उसके पास एबिलिटी भी है ख़रीदने की, वो इतने पैसे भी हैं उसके पास ख़रीदने के, तो वो जो फिर डिमांड बनेगी, ठीक है, उसको बोलते हैं हम, मतलब वो जो उसको बोलते हैं डिमांड। ठीक है, मतलब अगर मैं अभी हूँ और मैं फरारी ख़रीदना चाहता हूँ तो वो मेरी डिमांड, उसको डिमांड में नहीं काउंट करेंगे क्योंकि मेरे पास तो इतनी एबिलिटी नहीं है कि मैं फरारी वगैरह ख़रीद पाऊँ। तो दोनों चीज़ें होंगी, अगर विलिंगनेस भी है और एबिलिटी है तो वो डिमांड होती है। तो अब टाइप्स उसकी क्या रहती हैं, देखिए एक आ गया पहले individual demand versus market demand. देखिए क्या होता है, अगर एक हाउस होल्ड ले लो, एक घर, और उस घर की डिमांड कितनी है, उस घर में कितनी चीज़ें, कोई फूड आर्टिकल्स हैं, गुड्स हैं, उनकी डिमांड अगर काउंट करनी है तो मतलब जब एक चीज़ की करी जाती है एक हाउस होल्ड की, तो उसको बोलते हैं इंडिविजुअल डिमांड। और पूरी एक स्टेट में या एक पूरे एरिया में जितने भी हाउस होल्ड हैं उन सबको सम करते हैं तो मार्केट डिमांड आती है। ठीक है, तो मार्केट डिमांड यानी बड़ी होगी इंडिविजुअल डिमांड से। ठीक है, फिर आगे रहता है इंपॉर्टेंट पॉइंट है ex ante demand. Ex ante demand क्या होती है कि आपकी चाहत क्या है, आप डिज़ायर क्या कर रहे हो, कितनी डिज़ायर है, आप खरीदना कितना चाहते हो। मिसाल के तौर पे एक कंज्यूमर ले लेते हैं, राम ले लेते हैं। राम एक कंज्यूमर है और वो घर से बाहर निकलता है और वो ये सोचता है कि मैं 10 केजी आज आटा लेके आऊँगा। तो ये जो 10 केजी आटे का वो सोच के गया, क्योंकि उसके पास उतनी एबिलिटी है और वो पैसे लेके गया है बाज़ार खरीदने के लिए, तो that is ex ante demand, यानी विलिंगनेस कितनी है, डिज़ायर कितनी है, कितना खरीदना चाहता है जो कंज्यूमर।
और दूसरा आ गया ex post demand. Ex post हो गया कि एक्चुअली वो कितना खरीदेगा। अब वो मार्केट में गया, टेन के जी आटा उसने लाना था, बट वो वहाँ पे देखता है कि प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, आटे की प्राइस अब ज़्यादा हुई है, तो वो टेन के जी की वजह से अलावा मतलब टेन के जी नहीं खरीदता है, उसके बजाय पाँच के जी मतलब फाइव के जी ही वो ख़रीद के लाता है आटा। तो वो होगी एक्स पोस्ट डिमांड, यानी एक्चुअल डिमांड। एक्चुअली उसने कितना ख़रीदा उसको बोलते हैं एक्स पोस्ट। तो इस पर क्वेश्चन आ सकता है, एक्स एंटे डिमांड एक स्टेटमेंट दे देंगे कि ये ट्रू है फॉल्स है, या एक्स पोस्ट, तो वो आपको पता होना चाहिए। एक्स पोस्ट हो गया एक्चुअल, एक्स एंटे हो गया आप लेना कितना चाहते हो, ठीक है। जॉइंट डिमांड क्या होता है, ठीक है, जॉइंट मतलब दो कोई गुड्स होंगी उनकी इकट्ठी डिमांड, ठीक है। तो ये याद रखना, ये ये रिलेटेड नहीं, रिलेटेड है, रिलेटेड टू कम्प्लीमेंट्री गुड्स। जो कम्प्लीमेंट्री गुड्स होती हैं, जो हमने पढ़ा भी था पहली वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा तो उसको नहीं देखा तो आप देख लीजिएगा, मैं बता भी देता हूँ। कम्प्लीमेंट्री गुड्स होगी जैसे कार और पेट्रोल, यानी कि अगर पेट्रोल की प्राइस बढ़ेगी तो इसका मतलब पेट्रोल की डिमांड तो कम होगी ही, और साथ में कार की डिमांड भी कम हो जाएगी। यानी पेट्रोल की प्राइस बढ़ेगी तो कार की प्राइस भी बढ़ जाएगी, ठीक है। इसी वजह से अगर पेट्रोल की प्राइस कम होती है तो कार की प्राइस भी क्या हो जाती है, कम। यानी पेट्रोल की प्राइस कम होगी तो पेट्रोल की डिमांड बढ़ेगी और कार की डिमांड भी बढ़ जाएगी। तो ये होती है कम्प्लीमेंट्री गुड्स। पर एक पे जो इफेक्ट पड़ रहा है प्राइस के ज़्यादा होने से, दूसरे पे भी वही इफेक्ट पड़ रहा है, ठीक है। तो इनकी जो डिमांड होती है उसको बोलते हैं जायंट डिमांड, ठीक है। यानी कि ये वो गुड्स होती हैं कम्प्लीमेंट्री जिनको जो इकट्ठी यूज़ होती हैं, जैसे कार और पेट्रोल इकट्ठी यूज़ होती है। आपने कार खरीद ली और पेट्रोल ना खरीदो तो ऐसा हो सकता है, मतलब अगर पेट्रोल पे रन करने वाली फ्यूल रख लो, मतलब आप बोलोगे अब डीजल वाली भी आती है, तो पेट्रोल फ्यूल पे रन, मतलब कार आपने खरीद ली और फ्यूल नहीं खरीद रहे हो तो फिर तो आपकी गाड़ी नहीं चलेगी ना, कार नहीं चलेगी, आपको खरीदना ही पड़ेगा। यानी ये हमेशा टुगेदर यूज़ होती है complementary good and they are bought together, और दोनों को आपको इकट्ठा खरीदना पड़ेगा, ठीक है, और इकट्ठा ही यूज़ होता है, ठीक है। तो इस ये होती है कम्प्लीमेंट्री गुड्स, और इनकी जो डिमांड होती है दोनों की उसको बोलते हैं जॉइंट डिमांड। यानी कि जब कार की डिमांड बढ़ेगी तो उसी के साथ साथ अगर हम ये भी काउंट कर लेते हैं कि उसकी वजह से फ्यूल की डिमांड कितनी बढ़ी, तो उसको बोलते हैं जॉइंट डिमांड, ठीक है। फिर एक होती है जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं। फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन यानी कि एक कोई चीज़ आप बना रहे हो, कोई भी आर्टिकल, कोई गुड बना रहे हो, कोई सर्विस दे रहे हो, तो उसमें आपके प्रोड्यूस करने के लिए क्या क्या फैक्टर लगते हैं। जैसे सबसे पहले फैक्ट्री खोलोगे तो लैंड चाहिए आपको, जहाँ पे फैक्ट्री बनाओगे तो लैंड एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है। दूसरा कैपिटल चाहिए आपको, पैसा इन्वेस्ट करना है, तो कैपिटल एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है। तीसरा लेबर चाहिए वहाँ काम करने वाले, तो लेबर एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है। चौथा एंटरप्रेन्योरशिप होनी चाहिए, आपके पास वो एबिलिटी होना चाहिए, वो स्किल होना चाहिए आइडिया देने का, तो वो हो गया।
ये चार फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं। अब इनकी डिमांड क्या होती है? इनकी डिमांड को देखिए, ये याद रखना, डिराइव्ड डिमांड भी कहते हैं। डिराइव्ड डिमांड क्या होता है? फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की डिमांड को डिराइव्ड डिमांड भी कहते हैं, ये याद रखना। फॉर एग्जांपल जैसे बिल्डिंग आप बनाते हो, तो जब बिल्डिंग बनाओगे तो लेबर की डिमांड बढ़ जाएगी, जब बिल्डिंग बनाओगे तो लैंड की डिमांड बढ़ जाएगी, ठीक है। जब बिल्डिंग बनाओगे तो बिल्डिंग में आपको पता है कि स्टील्स वगैरह यूज़ होगा, तो स्टील की डिमांड बढ़ जाएगी, सीमेंट की डिमांड बढ़ जाएगी, ईंटें जो होती हैं, ठीक है, मतलब जो ब्रिक्स वगैरह, उसकी डिमांड बढ़ जाएगी, स्टोन की, टाइल्स की, ठीक है, इन सब की डिमांड बढ़ जाएगी। तो ये भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में ही आ जाते हैं, ठीक है। जैसे मैंने लैंड एक एग्जांपल दी थी, उसमें बाकी ये मटेरियल भी आ जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपने ध्यान में रखनी है कि ये इनको बोलते हैं derived demand. Factor of production की डिमांड को डिराइव्ड क्यों बोलते हैं कि जब कोई एक चीज़ बन रही है, बिल्डिंग्स बन रही हैं अगर ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, तो उसकी वजह से फिर क्या हो रहा है, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की डिमांड उससे डिराइव्ड हो रही है, उसकी वजह से इनकी डिमांड बढ़ रही है, ठीक है। ऐसे खुद बहुत सीमेंट कोई नहीं लेगा, सीमेंट मतलब कुछ चीज़ बना रहा है, पुल बना रहा है, बिल्डिंग बना रहा है, तो उसकी वजह से सीमेंट डिमांड किया जा रहा है, तो इसीलिए ये डिराइव्ड डिमांड है, ठीक है। तो अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि प्रधानमंत्री आवास योजना है, ठीक है, उसकी वजह से कौन सी इनमें से डिमांड बढ़ेगी, तो demand of factor of production बढ़ जाएगी, क्योंकि आवास योजना के तहत हम घर बनाते हैं, ठीक है। फिर आती है कंपोजिट डिमांड, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, एक बिल्डिंग बन रही थी, उसकी वजह से चार पांच चीज़ों की डिमांड बढ़ रही थी। अब यहाँ पे कंपोजिट डिमांड है कि चार पांच चीज़ें हो रही हैं और उसकी वजह से एक ही गुड की डिमांड बढ़ रही है। जैसे आप देखो कार, कार में भी स्टील यूज़ होता है, अगर कार ज़्यादा बिकेंगी, अगर यूटेंसिल ज़्यादा बिकेंगे, अगर बिल्डिंग ज़्यादा बनेगी, तो इन सब की वजह से एक चीज़ चीज़ है स्टील की डिमांड बढ़ेगी, क्योंकि इन सब में स्टील यूज़ होता है। तो इस टाइप की डिमांड को बोलते हैं कंपोजिट डिमांड, ठीक है। इनमें सबसे इंपॉर्टेंट एक्स पोस्ट और एक्स एंटी डिमांड है, वो उन दोनों में वो क्वेश्चन आ सकता है, बाकी थोड़ा बहुत आप देख लीजिएगा। और आगे चलते हैं, जो आज का मेन टॉपिक है वो है demand elasticity. अब देखिए ये इलास्टिसिटी क्या होता है, आपको पता है जैसे हम अक्सर कहते हैं कि रबड़ की इलास्टिसिटी बहुत ज़्यादा होती है, जो स्टील है उसकी कम होती है, आयरन की थोड़ी और कम होगी, ठीक है। तो ये चीज़ इलास्टिसिटी मतलब फ्लेक्सिबल कितना, मतलब आप जब उसको स्ट्रेस डालते हो उस चीज़ में तो उसकी वजह से उसमें स्ट्रेन कितना पैदा होता है। मतलब अगर आप रबड़ हो उसको खींचते हो तो स्ट्रेस लगाते हो, फोर्स लगाते हो, तो उसकी वजह से उसकी लेंथ कितनी बढ़ती है, कितनी चेंज आ गई उसमें, स्ट्रेन कितना आ गया, ठीक है, उसको बोलते हैं इलास्टिक। जितनी ज़्यादा चेंज होगी, आपने स्ट्रेस लगाया फाइव न्यूटन फोर्स लगाई और उसकी वजह से फाइव मीटर अगर लेंथ बढ़ गई तो ये इलास्टिक है, ठीक है। और अगर आपने स्ट्रेस लगाया फाइव न्यूटन और उसकी वजह से एक ही आ, मतलब सेंटीमीटर लेंथ बढ़ती है तो इसका मतलब ये कम इलास्टिक है, जिसकी ज़्यादा बढ़ी वो ज़्यादा इलास्टिक है, ठीक है। तो इलास्टिसिटी का मतलब होता है फ्लेक्सिबिलिटी, मतलब जिसमें ज़्यादा, जिसमें चेंज ज़्यादा आ रही है, फोर्स फोर्स अगर सेम लगाओ दो चीज़ों पे तो जिसमें चेंज ज़्यादा आ रही है वो ज़्यादा इलास्टिक है। इसलिए रबड़ पे आप थोड़ी उसको खींचो तो लेंथ बढ़ जाएगी, आप लोहे की राड को पकड़ के खींचो नहीं बढ़ेगी, तो इसका मतलब लोहे की राड जो है वो रिजिड है, ज़्यादा इलास्टिक नहीं है, कम है, बट जबकि रबड़ जो है वो ज़्यादा इलास्टिक है, ठीक है। बट अब यहाँ पे हमने demand elasticity पढ़नी है, तो वही कंसेप्ट दिमाग में रखना है, यानी इलास्टिसिटी वो हो गया जिसमें इलास्टिसिटी कोई अगर ज़्यादा हो रही है तो इसका मतलब चेंज ज़्यादा आएगी, इसका मतलब फ़र्क ज़्यादा पड़ रहा है, ठीक है। ये आप माइंड में रखना, फ़र्क ज़्यादा पड़ रहा है, चेंज ज़्यादा आ रही है, ठीक है। तो अब डिमांड की हमने किसकी इलास्टिसिटी पढ़नी है, किसी गुड या सर्विस की डिमांड कितनी ज़्यादा बढ़ेगी, कितनी ज़्यादा कम होगी। अगर डिमांड में ज़्यादा चेंज आ रही है, यानी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, बहुत ज़्यादा कम हो रही है, ठीक है, तो उसको बोलेंगे बहुत ज़्यादा इलास्टिक है। अगर बहुत कम बढ़ रही है, बहुत कम चेंज हो रही है, तो हम बोलेंगे रिलेटिवली इन इलास्टिक है। अगर बिल्कुल चेंज नहीं हो रही है डिमांड, ठीक है, आप प्राइस बढ़ाते कम करते जाते हो, प्राइस कम लेकिन डिमांड बढ़ ही नहीं रही है, तो इसका मतलब परफेक्टली इन इलास्टिक है, ठीक है। तो अगर बिल्कुल नहीं बढ़ रही है, ठीक है। फिर आता है जीरो इला, यूनिटी इलास्टिसिटी, मतलब अगर जितनी प्राइस बढ़ाई उतनी, वो हम सब आगे करेंगे, ठीक है। अभी आप इलास्टिसिटी का इतना ध्यान में रखना, डिमांड इलास्टिक है इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि अगर प्राइस चेंज हो रही है या इनकम इन लोगों की चेंज हो रही है, जितने भी फैक्टर जो डिमांड पे डिमांड वो हमने पिछली वीडियो में पढ़े हैं कि फैक्टर्स क्या क्या हैं जिन पे डिमांड डिपेंड करती है, वो अगर फैक्टर चेंज होते हैं और उनकी वजह से अगर डिमांड बहुत ज़्यादा चेंज होती है तो इसका मतलब डिमांड इलास्टिक है बहुत ज़्यादा। अगर कम फ़र्क पड़ता है तो इसका मतलब इन इलास्टिक है, ठीक है। और बिल्कुल ही कम पड़ता है तो मतलब ज़ीरो इलास्टिसिटी या परफेक्टली इन इलास्टिक होगी, ठीक है। तो ये चीज़ें हम आगे पढ़ते हैं। अब demand elasticity तीन तरीके की होती है, वो हम सारी पढ़ेंगे। आज पहले हम पढ़ते हैं प्राइस इलास्टिसिटी। मेन हमने तीन टाइप की पढ़नी है, बहुत सारी टाइप की हो सकती है बट हमने तीन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। पहली आ गई price elasticity, price elasticity of demand, यानी कि प्राइस अगर बढ़े तो उसका डिमांड पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा और कितना इम्पैक्ट पड़ेगा, तो होगी प्राइस इलास्टिसिटी। क्योंकि हमने, मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में कि डिमांड जो है प्राइस पे भी डिपेंड करती है, कंज्यूमर के टेस्ट पे भी, इनकम पे भी, इन सब चीज़ों पे डिपेंड करती है। तो उन्हीं में से हमने तीन फैक्टर हम लेंगे और वो तीन फैक्टर के बेस पे हम तीन टाइप की इलास्टिसिटी पढ़ेंगे। पहला फैक्टर इंपॉर्टेंट हमने लिया प्राइस, और उसके बेस पे जो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड होगी उसको बोलेंगे प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। अब प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड को मतलब शॉर्ट में अगर लिख दो तो पीईडी, ठीक है, प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। इसका मतलब है कि चेंज कितना आ रहा है, ठीक है, चेंज इन डिमांड, ठीक है, divided by change in price, ये होती है प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का फार्मूला, ठीक है। यानी कि अगर आपने प्राइस को चेंज किया है, यानी प्राइस बढ़ गई, ठीक है, फर्ज कर लीजिए प्राइस इंक्रीज होगी टेन परसेंट और उसकी वजह से उसको हम डिवाइड में लिखेंगे, ठीक है, और उसकी वजह से डिमांड कितने परसेंट चेंज हुई उसको हम न्यूमरेटर में लिखेंगे, ठीक है, और उन दोनों को डिवाइड करेंगे। वो भी मैं आगे आपको एग्जांपल से बताऊंगा, सब चीज़ें सब क्लियर हो जाएंगी, अभी आप थोड़ा वेट करिए, ठीक है। अभी आप ये इतना याद रख लीजिए कि प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड होता है कि प्राइस मतलब change in demand divide by change in price, ठीक है, यानी कि प्राइस चेंज होने की वजह से डिमांड में कितनी चेंज हुई। या इसी को हम इस तरीके से भी मान सकते हैं कि अगर हम प्राइस को एक परसेंट चेंज करें, यानी एक परसेंट हमने प्राइस को चेंज किया, चेंज मतलब बढ़ाया या कम किया, ठीक है। एग्जाम्पल ले लेते हैं, हमने प्राइस को एक परसेंट बढ़ाया तो उसकी वजह से क्या डिमांड कम होगी, क्योंकि लॉ ऑफ डिमांड क्या बोलता है कि अदर थिंग कांस्टेंट अगर रखेंगे तो प्राइस बढ़ाने से डिमांड कम होगी। तो अभी हमने एक परसेंट प्राइस को फॉर एग्जांपल बढ़ाया तो उसकी वजह से कितना परसेंट डिमांड जो है वो चेंज होगी, कितना परसेंट डिमांड चेंज होगी, उसको बोलते हैं इलास्टिसिटी, ठीक है। अब मैं आपको ये दोनों डेफिनेशन एक ही, ये दोनों चीज़ें एक ही चीज़ कह रही हैं, वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। जैसे मान लीजिए पी प्राइस थी और वो इंक्रीज हो गई बाय टेन परसेंट, कोई गुड ले लीजिए, कोई मोबाइल ले लीजिए कि मोबाइल की price for example ten percent increase होगी, ठीक है, चेंज है मतलब डिक्रीज भी रख सकते हैं, मैंने इंक्रीज रखा तो इसका मतलब डिमांड कम होगी। और हम मान लेते हैं कि डी डिमांड जो थी वो थर्टी परसेंट कम हो गई है, टेन परसेंट प्राइस बढ़ने की वजह से थर्टी परसेंट डिमांड कम होगी। तो आप देखिए फार्मूला लगाइए, प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या होता है, change in demand divide by change in price. तो चेंज इन डिमांड क्या हुआ, डिमांड कितनी चेंज हुई थर्टी परसेंट, तो thirty percent divide by price कितनी इंक्रीज हुई थी टेन परसेंट, तो टेन किया, ठीक है, तो इक्वल टू कितना आ गया, इक्वल टू आ गया थ्री परसेंट, ठीक है। तो इसका मतलब क्या आ गया कि प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कितनी आ गई थ्री, ठीक है, ये प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कितनी आ गई थ्री। या अब देखिए इसी चीज़ को हम दूसरे तरीके से भी बोल सकते हैं, यही चीज़, और ये अभी मैंने ऊपर वाला फार्मूला लगाया। अब दूसरी डेफिनेशन क्या है कि एक परसेंट अगर प्राइस चेंज करें तो उसकी वजह से कितना इम्पैक्ट पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए वही बात है ना, तीस परसेंट टेन परसेंट प्राइस बढ़ाई तो आप ऐसे रख लीजिए कि टेन परसेंट की वजह से तीस परसेंट इम्पैक्ट हो रहा है किसी चीज़ में, टेन परसेंट प्राइस बढ़ने की वजह से तीस परसेंट डिमांड कम होती है, तो वन परसेंट की वजह से कितना होगा, ठीक है। ये अगर आप कॉपी पे लिखोगे left side ten percent, right side उसकी वजह से थर्टी परसेंट डिक्रीज हो रहा है, और वन परसेंट की वजह से कितना होगा, तो ये टेन जाके वहां पे डिवाइड हो जाएगा, तो वो वही फार्मूला बन जाएगा, ठीक है।
वो सेम फार्मूला बन जाएगा और थ्री आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से मतलब हम ये कह सकते हैं कि प्राइस elasticity ऑफ demand का फार्मूला होता है change in demand divide by change in price, ठीक है। और चेंज इन, इसको हम ये भी बोल सकते हैं कि एक परसेंट प्राइस अगर चेंज करें तो उसकी वजह से डिमांड में कितना चेंज आएगा, उसको बोलते हैं elasticity, ठीक है, elastic price elasticity of demand. अब ये नेगेटिव भी हो सकती है, पॉजिटिव भी। ऑफन अक्सर ये नेगेटिव होती है, नेगेटिव इन द सेंस के मतलब जैसे देखिए प्राइस बढ़ रही है, डिमांड कम हो रही है, तो ये प्राइस, ये डिमांड थी, डिमांड कम हो रही है तो ये नेगेटिव आएगा, प्राइस बढ़ रही है तो ये प्लस रखेंगे, तो negative divide by plus negative आएगा, तो ये माइनस का थ्री आएगा, तो नेगेटिव हो जाएगी, ठीक है। बट मैंने साइन क्यों नहीं लगाया साथ में, क्योंकि अक्सर इकोनॉमिस्ट जो हैं जब प्राइस elasticity ऑफ demand की बात करते हैं तो वो साइन की बात नहीं करते, क्योंकि मैक्सिमम टाइम ये नेगेटिव ही होती है। कुछ एक्सेप्शंस हैं जिसमें price elasticity of demand positive होगी। वो एक्सेप्शन क्या है, वो है गिफन गुड और वेबलन गुड, उनमें पॉजिटिव डिमांड आती है। क्यों? क्योंकि उनमें हमने पढ़ा था कल पिछली वीडियो में कि जब प्राइस बढ़ती है तो वेबलन गुड की डिमांड भी बढ़ जाती है, दोनों पॉजिटिव आ जाएंगे ना, प्राइस बढ़ी डिमांड भी बढ़ी, तो प्लस और प्लस मतलब ये भी प्लस आ जाएगा ये भी प्लस, तो आंसर प्लस में आएगा, तो उनकी प्लस होती है। वेबलन गुड में भी वैसा ही होता है, गिफन में भी वैसा होता है उन दोनों में, तो उनकी प्लस आती है। बाकी मैक्सिमम जितनी भी नॉर्मल गुड्स हैं price elasticity of demand उनकी नेगेटिव होगी, ठीक है, यानी हमेशा वो ज़ीरो से कम ही आएगी। तो इसलिए हम इस, इसको अक्सर साइन का उतना ध्यान रखते नहीं, क्योंकि वेबलन गुड और गिफन गुड तो वो तो दोनों मतलब एक्सेप्शन हैं, ठीक है। बाकी नॉर्मली प्राइस बढ़ेगी तो डिमांड कम होगी, ठीक है। अब वो कितनी कम होगी वो चीज़ बताएगी कि ये वो इलास्टिक है, इन इलास्टिक है या ज़्यादा इलास्टिक है, तो वो हमने पढ़ना अब, ठीक है। तो अब मान लीजिए पहला केस हमारा आ गया, अगर price elasticity of demand zero है, ठीक है, price elasticity of demand zero कब आएगी, देखिए जब न्यूमरेटर जो है वो ज़ीरो आएगा, डिनोमिनेटर तो ज़ीरो आ नहीं सकता, तब इन्फिनिटी हो जाती है, तो price elasticity of demand zero होगी, यानी कि न्यूमरेटर ज़ीरो हो गया, यानी कि चेंज इन डिमांड ज़ीरो है, यानी कि प्राइस जितनी मर्जी बढ़े डिमांड कम हो ही नहीं रही है, डिमांड प्राइस जितनी मर्जी कम हो डिमांड बढ़ ही नहीं रही है, ठीक है। तो उस वाली गुड को, उस गुड को हम क्या बोलेंगे कि वो गुड जो है जिसकी प्राइस बढ़ने की वजह से डिमांड में कोई चेंज नहीं आ रही है, ठीक है, प्राइस कम होने की वजह से भी डिमांड में कोई चेंज नहीं आ रही है, तो उसको बोलेंगे परफेक्टली इनइलास्टिक, ठीक है, यानी बिल्कुल इनइलास्टिक है और लोहे की तरह जितना मर्जी खींचो प्राइस को उसमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, ठीक है। और ये हाइपोथेटिकल है, मतलब आपको ऐसी चीज़ें सिर्फ थ्योरी में मिलेंगी, प्रैक्टिकली ऐसी चीज़ें नहीं मिलती हैं, ठीक है। बट इसकी कुछ क्लोज क्लोज एग्जाम्पल कौन सी होंगी, ठीक है, जैसे बोलते हैं ना कि नेशनलिज्म या नेशन, नेशन वाली टर्म भी जो मतलब ये भी हाइपोथेटिकल एक टर्म होती है। ऐसे मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ और क्लोज एग्जांपल उसकी क्या है, नेशन की, जापान, ठीक है। जापान जो है वो क्लोज एग्जांपल है क्योंकि उसमें सोसाइटी में caste base, class base, religion base, region base, इतनी ज़्यादा डिवीजन बहुत कम है वहाँ पे। ओवरऑल वहाँ उन लोगों की एक ही आइडेंटिटी है कि हम सारे जापानीज़ हैं, हम हिंदू मुस्लिम नहीं हैं, सिख ईसाई नहीं है, हम सारे जापानीज़ हैं, ठीक है। तो उनमें नेशन, मतलब नेशन के बहुत डेफिनेशन के वो बहुत करीब हैं। वैसे ही है कि परफेक्टली इनइलास्टिक चीज़ें मिलती नहीं हैं, ठीक है। इलास्टिसिटी तो कुछ ना कुछ होगी ही, प्राइस बढ़ेगी तो डिमांड पे कुछ ना कुछ इम्पैक्ट पड़ेगा, बट अगर क्लोजली हम एग्जाम्पल ढूंढें तो वो ऐसी एग्जाम्पल निकल के आएंगी जो हमारी नेसेसिटी है, जिनके बिना हम रह नहीं सकते। एग्जाम्पल मैं देता हूँ, जैसे वाटर है, ठीक है, यानी आप दो बोतल पानी की हर रोज़ पीते हो, उतनी नहीं पियोगे तो मिसाल के तौर पे मान लीजिए आप मर जाओगे। अब प्राइस किसी ने पानी की बहुत बढ़ा दी, पहले दस रुपये की एक बॉटल आती थी, आप बीस रुपये की दो ले आते थे, आप बीस ही खर्च कर सकते हो। अब बीस रुपये की एक बॉटल आने लगी तो आप पानी की दो बॉटल तो फिर भी पानी की दो ही बॉटल पियोगे, ठीक है। महंगी है बट आप पैसे फिर भी खर्च करोगे क्योंकि ये नेसेसिटी है भाई, ये नहीं इतना नहीं करोगे तो मर जाओगे, ठीक है। आप कहीं जो कुल्फ़ी वगैरह खाते थे, जो आइसक्रीम वगैरह खाते थे, वो वाला पैसा थोड़ा कम कर दोगे और पानी पे लगा दोगे, ठीक है। जो चिंगम खाते थे वो वाला, जो सिगरेट पीते थे वो वाला कम कर दिया और वाटर पे लगा दिया। तो मतलब नेसेसिटी वाली जो गुड्स होती हैं ना वो बहुत ज़्यादा इनइलास्टिक होती हैं, और परफेक्टली इनइलास्टिक तो कोई होती नहीं, बस जस्ट एग्जांपल दे रहे हैं। जैसे नमक हो गया, अब नमक के बिना तो आप खाना नहीं खाओगे ना, नमक ज़रूरी चीज़ है, ठीक है, नेसेसिटी है, ठीक है। तो नमक की जो डिमांड होगी, प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, ऐसे जनरली बोलो तो बहुत इनइलास्टिक होता है नमक, यानी कि प्राइस कम हो जाए तो ऐसा भी नहीं है कि प्राइस अब दस रुपये की जगह पाँच रुपये का नमक मिलने लग जाए और आप क्या नमक का पैकेट, आप पचास पैकेट ले आओ नमक के, नहीं, क्योंकि जितना आपको ज़रूरत है उतना ही लाओगे ना। और बहुत ज़्यादा बढ़ जाए नमक तो आप लाओ ही ना, नमक के बिना ही खाना खाया जाता है, ऐसा नहीं। मतलब इसमें क्या है, जितनी आप पहले लेते थे, प्राइस कम हो या ज़्यादा हो, आप चीज़ें उतनी ही खरीद रहे हो, तो इसका मतलब इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड ज़ीरो है, मतलब डिमांड में चेंज नहीं आ रही है, चाहे जितनी मर्जी प्राइस कम कर दो या ज़्यादा कर दो। तो उसकी एग्जांपल ये होती है जो नेसेसिटी होती है, मतलब जो जो गुड्स नेसेसिटी हूँ आपकी, मतलब आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हूँ, और दूसरी बात जिनका कोई सब्सिट्यूट ही ना हो, ठीक है। जैसे पानी अगर नहीं, जैसे अगर काफ़ी होता ना तो काफ़ी की प्राइस अगर बढ़ गई है तो हम बोलते कि चलो काफ़ी छोड़ दो, हम चाय पी लेते हैं, तो काफ़ी की डिमांड एकदम कम हो जाती, तो वो तो इलास्टिक हो जाती, ठीक है। बट वैसा तो यहाँ पे नहीं है, पानी छोड़ के भाई आप क्या दूध पे तो गुजारा नहीं कर सकते ना, पानी का जो काम है वो सिर्फ पानी ही कर सकता है, ठीक है। नमक का काम नमक ही करेगा, तो इनका कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। तो इसलिए क्या है, इनकी इलास्टिसिटी पर बहुत ज़्यादा इनइलास्टिक होती हैं और क्लोजली परफेक्टली इनइलास्टिक होती हैं, ठीक है।
अगर आपको कुछ समझने में मैं तेज़ बोल रहा हूँ, कुछ प्रॉब्लम आ रही हो तो बार बार इसको, इस वाले, इन वाले पॉइंट्स को देखना, क्योंकि देखिए अभी आपको ये नई चीज़ें तो आप बहुत बार कुछ बच्चों ने पहले पढ़ा होगा, उनको लग रहा होगा कि इरिटेटिंग है बार बार एक ही चीज़। मैं ये मान के चल रहा हूँ कि हर कोई पहली बार पढ़ रहा है, तो इसलिए अगर आपको कोई और प्रॉब्लम आएगी तो आप कमेंट सेक्शन में पूछना, मैं हमेशा रिप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। जो भी कमेंट आता है मैं रिप्लाई कर देता हूँ। आप करोगे तो मतलब तीन घंटे में मैक्सिमम आपको रिप्लाई आ जाएगा, ठीक है। तो कोई भी डोट आप पूछ सकते हो और चीज़ को बार बार देखोगे तो मुझे नहीं लगता डोट रहेगा। अब आगे price elasticity of demand less than one, अगर एक से कम हो, ठीक है, तो क्या होगा। अभी हमने ज़ीरो की बात की ना, अब ज़ीरो से एक के बीच हो, ठीक है, मतलब जो आंसर अपने हमने change in demand divide by change in price अगर निकल के एक या ज़ीरो के बीच आए, अब होता तो बेसिकली नेगेटिव है तो हमने बोला ना हम साइन कंसीडर नहीं करेंगे, ठीक है, तो उसको बोलेंगे रिलेटिवली इनइलास्टिक, यानी वो इनइलास्टिक है, ठीक है, बट या उसको इनइलास्टिक बोलो या रिलेटिवली इनइलास्टिक बोलो, परफेक्टली नहीं, परफेक्टली के केस में बिल्कुल ज़ीरो, मतलब बिल्कुल चेंज नहीं हो रही है। अब ये कि प्राइस बढ़ी तो डिमांड थोड़ी कम होगी, बट बहुत कम, मतलब बहुत थोड़ी सी कम होगी, ठीक है, या प्राइस कम होगी तो डिमांड बढ़ेगी बट थोड़ी सी बढ़ेगी, ठीक है, तो वो होगी मतलब ज़ीरो से एक के बीच रिजल्ट आएगा। एग्जाम्पल बताते हैं, उसको बोलेंगे रिलेटिवली इनइलास्टिक गुड, ठीक है, या इनइलास्टिक, ठीक है। तो फ़र्ज़ कर लीजिए दस परसेंट चेंज आती है, ठीक है, किसमें, किसी गुड है, कोई गुड है और उसमें टेन परसेंट उसकी प्राइस चेंज क्या मतलब इंक्रीज होती है, तो हमने रखा है इंक्रीज, अब डिक्रीज भी रख सकते हो। आ, मिसाल के तौर पर हम बोलते हैं कि कोई गुड है और उसकी टेन परसेंट प्राइस इंक्रीज हो गई और उसकी वजह से जो डिमांड है देखिए वो अब ज़्यादा कम नहीं हुई, वो सिर्फ पाँच परसेंट कम हुई। डिमांड जो है टेन परसेंट प्राइस बढ़ी लेकिन डिमांड सिर्फ पाँच परसेंट ही कम हुई। तो आंसर क्या आ जाएगा, प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या आ जाएगी, ten divide by five, ten divide by five आ गया वन बाई टू यानी ज़ीरो पॉइंट फाइव, यानी कि आधा, ये ज़ीरो और एक के बीच आ गया। तो इसका मतलब ये अगर इतनी ये आए price elasticity of demand zero और एक के बीच, तो उसको बोलते हैं रिलेटिवली इनइलास्टिक या इनइलास्टिक, ठीक है। तो ये मतलब क्योंकि ये लेस देन वन आ गया, ठीक है। अब इसकी एग्जांपल क्या, कौन सी गुड्स ऐसी होती हैं जो रिलेटिवली इनइलास्टिक हों, तो वही जो ऊपर मैंने बात की थी, ठीक है, वो परफेक्टली इनइलास्टिक थी वैसी, क्योंकि परफेक्टली तो कोई होती ही नहीं, तो वो भी रिलेटिवली इनइलास्टिक में आप डाल सकते हो। वाटर हो गया, साल्ट हो गया। अच्छा रेलवे देख लो, जैसे रेलवे का किराया बढ़ जाए तो जो गरीब लोग हैं तो वो तो रेलवे पे ही ट्रैवल करते रहते हैं, तो ऐसा नहीं है कि किराया बढ़ गया तो लोगों ने रेल यूज़ करना कम कर दिया। हाँ करेंगे, कुछ लोग कम करेंगे, वो रोड पे मतलब वो रोड यूज़ करने लग, रेलवे से जाएंगे तो खैर पैदल ही जाएंगे या साइकिल वाइकल खरीद लेंगे या कुछ, बट ये है कि बहुत ज़्यादा चेंज नहीं आएगी क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं, लॉन्ग डिस्टेंस के लिए आपको रेलवे ही यूज़ करना पड़ता है। तो रेलवे अगर थोड़ा बहुत महंगा हो जाए, ठीक है, रेलवे की प्राय मतलब अगर किराया जो है दस परसेंट बढ़ जाए तो उसकी डिमांड बहुत कम होगी, मतलब टेन परसेंट से तो कम ही उसकी डिमांड कम होगी, ठीक है, उसमें चेंज आएगी। ड्रग्स होगी मतलब प्रिस्क्रिप्शन ड्रग आपको मेडिसिन दी है किसी ने, ठीक है तो ऐसा तो नहीं है टेबलेट जो है महँगी है जी तो बंदे को सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है तो आप महँगी भी होगे खरीद के लाओगे, ठीक है। हाँ ये है अगर उसके सब्सिट्यूट अवेलेबल हैं तो आप दूसरे वाली जो सस्ते वाला वर्जन है जेनेरिक ड्रग जो है जो इंडिया बेचता है, ठीक है, ब्रांडेड ड्रग नहीं लोगे, उसी का सस्ता वाला वर्जन जेनेरिक ड्रग ले लोगे, ठीक है। बट ऐसा नहीं है कि एकदम प्राइस बढ़ गई आपने दवाइयाँ खानी छोड़ दी, नहीं, तो मतलब बहुत कम चेंज आएगी, प्राइस बढ़ेगी जितनी मर्जी, बट डिमांड उसके मुकाबले में बहुत कम डिक्रीज होगी, तो वो भी आ गई इनइलास्टिक, यानी चीज़ें डिमांड में कम फ़र्क पड़ रहा है। तो मैंने बोला इनइलास्टिक क्या होगा, फ़र्क कम पड़ रहा है, ठीक है। एडिक्शन, आप सिगरेट पीते हो, पहले दिन में, ये बेस्ट एग्जांपल है, पहले मान लीजिए आप दिन में दस सिगरेट पीते थे, ठीक है, दिन में दस सिगरेट पीते थे, जब सिगरेट का डब, डब्बी जो है वो सौ रुपये की मिलती थी, अब एक सौ पचास की मिलने लगी, तो ऐसा भी नहीं है कि आप सिगरेट बिल्कुल ही नहीं पियोगे, ठीक है, तो मतलब परफेक्टली इनइलास्टिक भी नहीं है, ठीक, मतलब ऐसा नहीं है कि सिगरेट प्राइस बढ़ गई ना परफेक्टली, ये बहुत ज़्यादा इलास्टिक भी नहीं है। अगर आप बिल्कुल ही सिगरेट छोड़ दो तो इसका मतलब आपने डिमांड एकदम ही ज़ीरो कर दी, पहले दस डब्बी पीते थे, डिमांड एकदम ज़ीरो आ गई, तो ये तो बहुत ज़्यादा इलास्टिक होगी, डिमांड में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ गया। आप अगर क्या करते हो, दस सिगरेट की जगह आप क्या करते हो, पाँच ही सिगरेट आप पीते हो, तो इसका मतलब ये इनइलास्टिक है, ज़ीरो और वन के बीच आपकी जो है वो निकल के आएगा, ठीक है। और अगर ऐसा होता कि प्राइस बढ़ी दस, मतलब प्राइस एक डब्बी की सौ से दो सौ होगी और आप दस सिगरेट की जगह आप बीस सिगरेट पीने लगे, ठीक है, तो वो क्या हो जाती, मतलब वो फिर उल्टा हो जाता, ठीक है, वो ग्रेटर देन वन हो जाता, बट वैसा तो होगा नहीं सिगरेट के केस में। इसी तरीके खाने की बाकी आइटम आ गई, ठीक है। तो मतलब कौन सी गुड्स ज़्यादातर ओवरऑल हमारा सम अप क्या निकलता है कि वो गुड्स जो हमारे लिए नेसेसरी हों, हमारी एडिक्शन हों, हम उनके बिना ना रह पाएँ, ज़िंदा ना रह पाएँ, ठीक है, वो गुड्स हम उनमें प्राइस चाहे बढ़े चाहे कम हो, उतनी ज़्यादा उनमें चेंज नहीं आएगी, डिमांड में थोड़ी बहुत ही चेंज आएगी, क्योंकि डिमांड में चेंज कम आएगी तो वो लोहे की तरह होगी, मतलब खींचने पे कम फ़र्क पड़ रहा है, तो मतलब इनइलास्टिक है, ठीक है, या रिलेटिवली इनइलास्टिक बोलो। और इन गुड्स के कोई सब्सिट्यूट भी नहीं भाई, कोई दूसरा रास्ता भी नहीं है, ठीक है। अब ऐसा भाई पानी के अलावा आप कहाँ जाएं, दूध पे तो गुजारा नहीं होगा, पानी का गुजारा पानी ही कर सकता है, ठीक है। अब जिसको शराब की लत लगी है वो तो शराब ही पिएगा, वो तो सिगरेट पे भी गुजारा नहीं कर सकता, जिसको सिगरेट की लगी हो तो सिगरेट ही करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें ये होगी इनइलास्टिक वाली गुड्स, वो गुड्स जो ज़्यादातर जिन हमारी नेसेसिटी हों और हम उनका सब्सिट्यूट ना हो, ठीक है।
अभी देखिए इन इलास्टिसिटी का थोड़ा हम कर्व से समझ लेते हैं। कर्व आपको पूछेंगे नहीं, मैं जस्ट ताकि आपको क्लियर हो जाए उसलिए बता रहा हूँ। ये देखिए इन इलास्टिक डिमांड मतलब इन इलास्टिक चीज़ें कौन सी होंगी, ये देखिए प्राइस इतनी ही बढ़ी, सिर्फ चार बढ़ी। ये देखिए ये प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, ठीक है, दस से चौदह होगी। ये देखिए गैप कितना है, चालीस परसेंट इंक्रीज हुई है। और डिमांड उसकी वजह से प्राइस बढ़ी तो डिमांड कम होगी ना, तो डिमांड क्या है, सिर्फ टेन परसेंट कम हुई है। तो इसका मतलब ये क्या, इन इलास्टिक मतलब कम अज़ कम या चालीस परसेंट प्राइस बढ़ रहे हो, बढ़ा रहे हो तो कम अज़ कम चालीस परसेंट डिमांड कम होनी चाहिए थी, या कम अज़ कम पचास, मतलब कम अज़ कम चालीस परसेंट कम होनी चाहिए थी, या अगर और ज़्यादा होती तो पचास परसेंट कम कर देते भाई, तो इलास्टिक हो जाती। बट मतलब इतनी ज़्यादा प्राइस चेंज करने की वजह से डिमांड में सिर्फ इतना फ़र्क पड़ रहा है, तो इसका मतलब इन इलास्टिक है, ठीक है। तो इसका अगर कर्व बनाओगे तो ये थोड़ा क्या है, देखिए थोड़ा लेफ्ट की तरफ टिल्ट होता है, ठीक है। इन इलास्टिक वाला मतलब जो ये वाला स्लोप है, अब आप परफेक्टली, अब आप इलास्टिक वाला देखोगे तो आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। इसका ग्राफ थोड़ा इस तरीके का रहता है। और अगर प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड वही है, अब ग्रेटर देन वन हो, एक से ज़्यादा हो, तो उसको बोलते हैं रिलेटिवली इलास्टिक, यानी कि वो ज़्यादा इलास्टिक है, उसमें ज़्यादा चेंजेस आ रही हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये कौन सी गुड होंगी, ये वो गुड होंगी जो हमारे लिए नेसेसरी नहीं है, जिनके बगैर हमारा गुजारा हो सकता है। वो कौन सी होती हैं, जैसे लग्जरी गुड्स या कंफर्ट गुड। जैसे बहुत ज़्यादा अगर गर्मी है तो आप एसी भी लगा सकते हो, ठीक है। आप पहले क्या लगाओगे, पंखे, पंखा आपका मतलब वो नेसेसिटी है, उसके बिना जम्मू में गुजारा नहीं होगा। बट कूलर लगाओगे तो वो लग्जरी है, एसी लगाओगे तो वो तो एकदम बहुत ज़्यादा लग्जरी है, ठीक है। तो वो अब डिपेंड करता है, ठीक है। तो इन चीज़ों की देखिए, अगर एसी बहुत महँगा हो जाएगा ना, तो एसी की डिमांड में अगर एसी की प्राइस टेन परसेंट बढ़ेगी ना तो डिमांड में ट्वेंटी परसेंट कमी आ जाएगी, ठीक है। वो तो वो क्या आ जाएगा, इलास्टिसिटी आप देखोगे ट्वेंटी डिवाइड बाई टेन करोगे तो टू आ जाएगा, मतलब ग्रेटर देन वन, यानी कि बहुत ज़्यादा इलास्टिक होती है लग्जरी गुड, ठीक है। आप बोलोगे यार एसी नहीं है तो गुजारा तो चल जाएगा अपना पंखे पे भी, तो एसी महँगा होगा, जब सस्ता होगा तब खरीद लेंगे, पोस्टपोन कर दोगे आप अपना डिसीजन, ठीक है। आपने स्कूटी खरीदनी है, ठीक है, या फरारी खरीदनी है, आपने आईफोन खरीदना, अब बोलोगे यार बहुत ज़्यादा महँगे हो रहे हैं अभी छोड़ दो, नोकिया के ग्यारह सौ से भी तो कॉल हो सकती है, कॉल ही करनी है। और रोलेक्स घड़ी क्यों खरीदें भाई, लग्जरी अगर महँगी होगी तो छोड़ दो, ठीक है ना, तो बहुत ज़्यादा फर्क पड़ जाएगा। और अगर रोलेक्स दस रुपये की मिलने लग जाए, मतलब एग्जाम्पल ले लो, तो फिर सारे लोग रोलेक्स लेने लग जाएंगे, तो तब डिमांड एकदम बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, तो तब भी इलास्टिक, क्योंकि डिमांड प्राइस कम होगी तो बहुत ज़्यादा खरीदोगे लग्जरी गुड, और प्राइस बहुत ज़्यादा होगी तो आप बोलोगे छोड़ दो, इनके बिना भी तो गुजारा चल सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ें होगी, ठीक है, जिन जिन जो लग्जरी गुड्स हैं या कंफर्ट गुड है, या फिर जो जिनका सब्सिट्यूट्स है, मतलब ये एकदम इन इलास्टिक वालों का उल्टा है, ठीक है।
और सब्सिट्यूट कैसे? जैसे कॉफ़ी है यार, कॉफ़ी बहुत महँगी हो गई आजकल, तो कॉफ़ी हमारे उसके बिना भी तो हमारा गुजारा चल सकता है। तो आप क्या बोलोगे, कॉफ़ी की प्राइस अगर बढ़ी ना दस परसेंट तो आप कॉफ़ी की डिमांड आप बिल्कुल कम कर दोगे, बीस परसेंट कम हो जाएगी, तीस परसेंट कम हो जाएगी। आप बोलोगे कॉफ़ी पीनी नहीं, छोड़ दो आज के बाद, आज के बाद हम पियेंगे चाय। तो काफ़ी को बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ गया, मतलब अब लोग काफ़ी खरीद ही नहीं रहे, तो बहुत ज़्यादा इलास्टिक है, बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ गया, चेंज आ गया, ठीक है। अब इसकी डिमांड में देखिए कितना फ़र्क पड़ा, प्राइस सिर्फ पचास से साठ पैसा बढ़ी, मतलब तीन परसेंट बढ़ी है, और डिमांड देखिए कितनी कम हो गई है। डिमांड कम हो गई है हंड्रेड। पहले आप देखिए जब पचास पैसे की मिलती थी कॉफ़ी तो आप सौ कॉफ़ी के मतलब एक दिन में पैकेट ले लेते थे। अब जब साठ पैसे की मिलने लगी तो अब एकदम कम करके पचास पे आ गए। क्यों इतना कम कर दिया? अरे कॉफ़ी के बिना गुजारा चल जाएगा, चाय खरीद लेंगे, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ गया। तो इसका जो देखो ये वाला ग्राफ, इसका थोड़ा हॉरिजेंटल होता है। जो जो हॉरिजेंटल की तरफ जाते हैं तो इसका मतलब इलास्टिसिटी बढ़ रही है, और जो जो हम वर्टिकल की तरफ आते हैं तो इसका मतलब क्या है, इन इलास्टिसिटी बढ़ रही है, ठीक है। ये आपको पता चल गया ग्राफ की वजह से। हॉरिजेंटल की तरफ बढ़ रहे हैं, ये ग्राफ जो जो हॉरिजेंटल बनने की कोशिश कर रहा है, तो इसका मतलब ये देखिए ग्राफ पे भी, कर्व पे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि जब हॉरिजेंटल होता है तो क्या उसका मतलब क्या होता है, वो इलास्टिक है, इन इलास्टिक है, परफेक्टली इलास्टिक है, परफेक्टली इनइलास्टिक, ऐसा पूछ सकते हैं, ठीक है। JKSSB में तो बिल्कुल पूछ सकते हैं हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो ये मैं आपको आइडिया दे रहा हूँ, आपको पता होना चाहिए कि जब जो जो हॉरिजेंटल बनना चाह रही है ये लाइन, तो उसका मतलब है कि डिमांड बहुत ज़्यादा इलास्टिक है, वो गुड जो है बहुत ज़्यादा इलास्टिक है, प्राइस इलास्टिसिटी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और जो जो वो पहले वाली ये ऐसे थी, यहाँ से ऐसे, ठीक है, तो वो जो जो वर्टिकल के करीब जाओगे तो इसका मतलब इनइलास्टिक है, ठीक है, क्योंकि तो अभी ये आपको और आगे क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, अब एक और हाइपोथेटिकल कंडीशन लेते हैं, परफेक्टली इलास्टिक, मतलब पूरी तरीके से इलास्टिक है, ठीक है। मतलब पूरी तरीके से इलास्टिक का मतलब क्या, अभी ये हॉरिजॉन्टल बनना चाह रही थी, अब मान लीजिए ये लाइन बिल्कुल हॉरिजॉन्टल आ गई, ठीक है, वो अभी आपको कर्व में नीचे समझ आएगा, उसको बोलेंगे परफेक्टली इलास्टिक, यानी कि परफेक्टली इलास्टिक की जो कर्व आती है वो बिल्कुल हॉरिजॉन्टल आएगी, और परफेक्ट जो चीज़ें होती हैं वो कोई होती ही नहीं है इतनी, मतलब उनको हाइपोथेटिकल है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, price elasticity of demand infinite है, मतलब इतनी ज़्यादा चेंज हो जाएगी, अगर प्राइ-, प्राइस में कुछ चेंज आएगी तो डिमांड में बहुत ज़्यादा चेंज आ जाएगी, ठीक है। मतलब एंडलेस डिमांड, डिमांड का कोई खात्मा ही नहीं एट गिवन प्राइस, ये याद रखना, ठीक है। मतलब अभी मैं आपको ग्राफ से समझाऊंगा, प्राइस चेंज इज जीरो, यानी प्राइस में बिल्कुल चेंज नहीं आ रही है, बट लोग जो खरीदना चाह रहे हैं, कोई कंज्यूमर जो है वो बोल रहा है कि मैं जितना खरीद सकता हूँ मैं उतनी चीज़ें खरीदूंगा। मिसाल के तौर पे आइसक्रीम ले लीजिए, मतलब आइसक्रीम दस रुपये की आज मिलती है, कल भी दस रुपये की मिलती है, साल बाद भी दस रुपये की मिलती है। लेकिन आप देखोगे कि आइसक्रीम दिन ब दिन लोग ज़्यादा से ज़्यादा, एक बंदा एक दिन में पहले एक खाता था, अब दूसरे दिन वो दस रुपये की मिल रही है, बट अब इंसान क्या दो खाने लग गया, आस्ता आस्ता साल बाद वो बंदा चार खा रहा है। तो मतलब ये क्या हुआ कि प्राइस सेम है, बट एक शख्स जितनी खा सकता है ना वो उतनी ले रहा है, ठीक है। इसी तरीके से बाइक्स, प्राइस मतलब बाइक सस्ती नहीं हो रही है, बट डिमांड फिर भी बढ़े जा रही है, ठीक है। तो उसको बोल रहे हैं कि मतलब ये होगी परफेक्टली इलास्टिक, ठीक है। ये अब मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ, ये आगे देखिए, ये देखते हैं, ये आ गया हॉरिजॉन्टल परफेक्टली इलास्टिक, ठीक है। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है, ठीक है, देखिए मैं कुछ देखता हूँ, कोई और ग्राफ तो नहीं हमने छोड़ा, हाँ ठीक है। तो इसका मतलब है देखिए ये प्राइस यहाँ पे चेंज नहीं हो रही है, तो मतलब एट ए गिवन प्राइस मान लीजिए टेन रुपये की जब आइसक्रीम मिलती है, तो मतलब अगर टेन की ही मिलती रहेगी तो वो जो शख्स है, जो कंज्यूमर है, वो कहेगा कि भाई अब मैं अगर ये टेन रुपये की ही मिलती रहेगी, टेन रुपीज़ की, तो मैं जितनी आइसक्रीम खा सकता हूँ, ठीक है, उतनी खाऊँगा। तो मतलब जितनी भी खा सकता हूँ, जितना भी पोटेंशियल है, तो मतलब प्राइस इलास्टिसिटी क्या है, एकदम इन्फिनाइट है, ठीक है। तो ये बोलते हैं परफेक्टली इलास्टिक में प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या होती है, इन्फिनाइट होती है, मतलब इन्फिनाइट नंबर ऑफ गुड्स में खा सकता हूँ, ठीक है जी। और अगर ये प्राइस चेंज हो जाएगी, थोड़ी बढ़ जाएगी या कम हो जाएगी, तो तब मैं क्या करूँगा, तब मैं एकदम ज़ीरो, तब क्या हो जाएगा, ज़ीरो। मतलब अगर प्राइस कम हो जाएगी या ज़्यादा हो जाएगी तो तब मैं बिल्कुल नहीं खरीदूंगा, बट अगर प्राइस इतनी ही रहेगी तो मैं जितनी खा सकता हूँ उतनी खाऊंगा। तो ये आ गया हॉरिजॉन्टल बनता है परफेक्टली इलास्टिक का, ये याद रखना। मैंने बोला था हॉरिजॉन्टल की तरफ जाओगे तो ये देखो इन इलास्टिक में ये वर्टिकल की तरफ ये लाइन आ रही है, इलास्टिक में ये नीले वाली लाइन हॉरिजॉन्टल बनना चाह रही है, और जब ये बन गई हॉरिजॉन्टल तो परफेक्टली इलास्टिक होगी। अब यही अगर वर्टिकल बन जाए तो तब क्या बोलेंगे उसको, ठीक है। वर्टिकल का देखिए मतलब क्या है, मतलब ये है कि ये क्वांटिटी जो है ना, मतलब जो डिमांड है, डिमांड देखिए क्यू, क्यू फॉर क्वांटिटी, ये डिमांड चेंज नहीं हो रही है। ये यहाँ पे अगर दस चीज़ें हम खरीदते थे तो वो दस ही खरीद रहे हैं, प्राइस ज़ीरो थी दस खरीदते थे, प्राइस यहाँ पे होगी तब भी दस खरीद रहे हैं, प्राइस सौ होगी मान लीजिए तब भी दस खरीद रहे हैं, प्राइस जितनी मर्जी हो रही है लेकिन क्वांटिटी हम उतने की उतनी खरीद रहे हैं जो ऊपर हम डिस्कस कर चुके हैं। जैसे एग्जांपल हमने ली थी पानी, ठीक है, पानी के आप दो बॉटल लेते हो तो चाहे प्राइस ज़ीरो हो, चाहे टेन हो, चाहे बीस हो, चाहे जितनी मर्जी महंगी हो जाए, आप क्या है, आप उतने की उतनी ही लेते रहते हो, पानी की दो बॉटल पे गुजारा करते रहोगे, ठीक है। तो वो होगी परफेक्टली इनइलास्टिक, ठीक है।
अब एक और चीज़ आ गई, ठीक है, यूनिटरी इलास्टिक। यूनिटरी इलास्टिक ये तो यूनिट से ही आपको पता चल जाएगा, यूनिट हो गया मतलब एक, या प्राइस elasticity ऑफ demand एक हो, ठीक है, तो उसको बोलते हैं यूनिटरी इलास्टिक। इसका मतलब क्या है, अगर price for example ten percent increase हुई या डिक्रीज हुई और उसकी वजह से डिमांड जो है या डिक्रीज या इंक्रीज कितनी होती है वो भी टेन परसेंट, यानी प्राइस में जितनी चेंज आ रही है उतनी ही चेंज डिमांड में भी आए तो उसको बोलते हैं यूनिटरी इलास्टिक। फिर टेन बाई टेन कितना आ जाएगा, वन, ठीक है। तो इसका मतलब अगर वन परसेंट प्राइस चेंज करेंगे तो वन परसेंट डिमांड भी चेंज होगी। इसकी अगर कर्व आप देख लेना नेट पे कि यूनिट इलास्टिक की क्या होती है, हाइपरबोला टाइप की होती है, ठीक है, आप थोड़ा देख भी लेना, उससे आपको पता चल जाएगा वो कौन सी होती है। अब हम चलते हैं दूसरे किस्म की इलास्टिसिटी पे, जो होती है क्रॉस elasticity ऑफ demand. अभी तक देखिए हम क्या पढ़ रहे थे, प्राइस इलास्टिसिटी। हमने बोला था डिमांड प्राइस पे डिपेंड करता है, तो हमने प्राइस इलास्टिसिटी पढ़ी। अब उसके बाद हमने फैक्टर पढ़े थे, अगर आपने नहीं पढ़े तो पिछली वीडियो देख लेना। हमने पढ़े थे कि उसके बाद सब्स्टिट्यूट्स पे भी डिपेंड करती है, जो हमने अभी ऊपर अभी एग्जांपल भी देखी कि डिमांड फॉर एग्जांपल चाय की डिमांड इस चीज़ पे भी डिपेंड करती है कि काफ़ी की प्राइस कितनी है, यानी काफ़ी जब सस्ता होगा तो चाय की डिमांड कम हो जाएगी, लोग काफ़ी पीने लग जाएंगे, और काफ़ी महंगा होगा तो चाय की डिमांड बढ़ जाएगी क्योंकि काफ़ी लोग कम पीना शुरू करेंगे और चाय ज़्यादा पीना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो वो चीज़ें मतलब चाय की डिमांड किसी दूसरी गुड पे डिपेंड करती है जो इसकी सब्स्टिट्यूट है, यानी ये सब्स्टिट्यूट हो गया, ये ना सही तो वो सही, ठीक है। तो उसको बोलते हैं उस टाइम मतलब वो वाला जो फैक्टर है उस पर डिमांड डिपेंड करती थी, तो जब वो फैक्टर आ जाए तो उसको बोलेंगे उस वक्त जो होती है क्रॉस इलास्टिसिटी। यह आएगा कंप्लीमेंट्री गुड जो हमने ऊपर पढ़ा है, ठीक है, कि कंप्लीमेंट्री जब फ्यूल की प्राइस बढ़ती है तो हमने सोचा कि जो मतलब फ्यूल की प्राइस बढ़ेगी तो कार की डिमांड भी कम हो जाएगी। तो ये हमने चीज़ें अभी ऊपर पढ़ी थी, वही चीज़ अब यहाँ पढ़ेंगे, ठीक है, वो दो चीज़ें यहाँ आ जाएंगी। तो उनका जब इफेक्ट लेते हैं, यानी जब प्राइस का इफेक्ट लेते थे तो बोलते थे प्राइस elasticity ऑफ demand. जब सब्स्टिट्यूट गुड्स और कंप्लीमेंट्री गुड्स का इम्पैक्ट दूसरी गुड पे लेते हैं तो उसको बोलते हैं क्रॉस इलास्टिसिटी। यानी क्रॉस, क्रॉस से आपको याद रहेगा कि किसी और गुड की प्राइस बढ़ने से एक दूसरी गुड में चेंज आ रही है, ठीक है, मतलब काफ़ी की प्राइस बढ़ने से टी की डिमांड बढ़ रही है, कम हो रही है, ठीक है। उसी तरीके से फ्यूल की प्राइस बढ़ने या घटने से कार की डिमांड में कुछ या बढ़ाव हो रहा है या कम, कम हो रही है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं क्रॉस इलास्टिसिटी, ठीक है। तो ये क्या होता है, it is the percentage change in quantity demanded of a good, यानी कि एक गुड की जो डिमांड है उसमें कितना परसेंट चेंज आता है, ठीक है, in response to percentage change in price of another good. एक दूसरी गुड ले लो और उसकी प्राइस में कितना चेंज हुआ उसकी वजह से, ठीक है, एक गुड में कितना चेंज आ रहा है, ठीक है। यानी दूसरी गुड मान लो आप, अनदर गुड मान लो कॉफ़ी, यानी कि एक, एक गुड ले लो टी, यानी टी में कितना परसेंट उसकी डिमांड में चेंज आया काफ़ी की प्राइस में चेंज आने की वजह से, उसको बोलते हैं क्रॉस elasticity ऑफ डिमांड। या कार की डिमांड में चेंज कितना आया फ्यूल की डिमांड में चेंज होने से, उसको बोलते हैं क्रॉस elasticity ऑफ डिमांड। आगे ये एक लैटिन मतलब टर्म है सेटेरिस पैरिबस, इसका मतलब है कीपिंग अदर थिंग कांस्टेंट, ये लैटिन वर्ड है, ठीक है। तो मतलब बाकी चीजें हम कांस्टेंट रखेंगे, अब हम प्राइस का नहीं, मतलब अब हम ये क्रॉस elasticity का इम्पैक्ट दे दें तो बाकी इनकम का क्या, लोगों की इनकम ज़्यादा हुई कि कम, वो चीज़ें हम कांस्टेंट रखेंगे जैसे हम लॉ ऑफ डिमांड में रखते थे, वो आपको पिछली वीडियो में पता चल जाएगा, ठीक है। तो पिछली वीडियो तो देखनी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उसके अलावा बिना तो ये वाला समझ नहीं आएगा। फिर आ गया, अब ये देखो हमने एग्जाम्पल यहाँ पे कौन सी ली, अभी हमने चाय वाले की, तो पहले अभी हम देख लेते हैं सब्स्टिट्यूट गुड की मैंने एग्जाम्पल दी, अभी आपको मैं कंप्लीमेंट्री गुड की देता हूँ। तो जो कंप्लीमेंट्री गुड्स होती हैं तो उसकी डिमांड आप ये याद रखना, उसकी क्रॉस elasticity नेगेटिव आती है। तो कंप्लीमेंट्री गुड्स कौन सी होगी, जैसे फ्यूल और कार, यानी एक की प्राइस बढ़ेगी तो कार की प्राइस भी बढ़ जाएगी, फ्यूल सस्ता होगा, पेट्रोल सस्ता होगा तो कार भी सस्ती हो जाएगी, ठीक है। कार की डिमांड कम होगी तो पेट्रोल की डिमांड भी कम होगी, और कार की डिमांड बढ़ेगी तो पेट्रोल की डिमांड भी बढ़ेगी, क्योंकि कार लोगों ने खरीद ली तो पेट्रोल तो खरीदेंगे ही, ठीक है। तो इसकी जो हम निकल के आती है क्या, क्रॉस elasticity, वो नेगेटिव होती है, ठीक है। तो वो अब कैसे होती है अभी हम डिपेंड करते हैं, ठीक है। और इनमें साइन मैटर करता है, ठीक है। क्रॉस elasticity में इकोनॉमिक साइन को कंसीडर करते हैं। फॉर एग्जाम्पल कंप्लीमेंट्री गुड की हम बात करें तो पेट्रोल ले लिया। अब मान लीजिए कि पेट्रोल की जो प्राइस है वो इंक्रीज हो रही है, अब डिक्रीज भी ले सकते हो। तो मान लीजिए कितना परसेंट इंक्रीज हुआ, हमने मान लिया वो टेन परसेंट इंक्रीज हुई, टेन परसेंट पेट्रोल महँगा हो गया, तो उसकी वजह से कार, आप मुझे बताइए कार महँगी हो जाएँगी कि सस्ती हो जाएँगी? कार महँगी हो जाएँगी, ठीक है, क्योंकि पेट्रोल महँगा हो गया तो कार भी महँगी हो जाएँगी, ठीक है। और आप मुझे ये बताइए, ठीक है, पेट्रोल की प्राइस अगर बढ़ गई, पेट्रोल महँगा हो गया तो लोग कार खरीदना कम करेंगे, ठीक है। लोग क्या करेंगे, कार खरीदना कम करेंगे, तो कम हुआ मतलब ट्वेंटी परसेंट कम होगी डिमांड, ठीक है, किसकी, कार की। तो क्रॉस elasticity है, पेट्रोल की प्राइस बढ़ने से कार की डिमांड कम होगी, और ये दोनों कार और पेट्रोल कंप्लीमेंट्री गुड्स हैं। तो कंप्लीमेंट्री गुड्स में क्या गया, माइनस बीस हुआ डिवाइड बाई प्लस का टेन, तो माइनस का टू, तो मतलब कंप्लीमेंट्री गुड्स में cross elasticity of demand negative होती है, ठीक है। यही बात मैंने ऊपर की। अब देखिए जो इस पे क्वेश्चन आ सकते हैं कंप्लीमेंट्री में नेगेटिव होती है पॉजिटिव। अब सब्सटीट्यूट जो हैं, और अगली वीडियो में एमसीक्यूज पे लेके आऊँगा, ठीक है। जो सब्सटीट्यूट गुड हैं उनमें पॉजिटिव होती है क्रॉस elasticity ऑफ demand, ठीक है। तो वो कैसे होती है अभी हम मैं आपको बताता हूँ। जैसे कॉफ़ी की बात करता हूँ मैं, सब्सटीट्यूट क्या होगी, कॉफ़ी ना मिली तो चाय पी लेंगे, ठीक है। तो अब देखिए कि आप मान लीजिए कॉफ़ी महँगी होगी दस परसेंट, दस परसेंट उसमें चेंज आ गई, महँगी होगी, ठीक है। तो इसकी वजह से डिमांड ऑफ टी क्या होगी, वो बढ़ गई, ठीक है। देखिए इसमें बढ़ गई, क्यों? काफ़ी महँगी होगी तो इसका मतलब लोग काफ़ी नहीं पियेंगे, आप चाय पियेंगे, तो चाय की डिमांड बढ़ गई है, ठीक है। और टेन परसेंट काफ़ी महँगी हुई और ट्वेंटी परसेंट चाय की डिमांड बढ़ गई, तो बढ़ गई तो मतलब ट्वेंटी परसेंट प्लस का डिवाइड बाई टेन, तो ये प्लस का आ जाएगा। तो आपने याद रखना है कि complementary negative, substitutes positive, cross elasticity of demand, ठीक है। अब एक और बच गया zero elasticity, zero cross elasticity. तो जीरो क्रॉस elasticity कौन सी गुड्स में होगी, मतलब जिनमें फर्क ही नहीं पड़ रहा, जिनमें आपस में कुछ रिलेशन ही नहीं, ठीक है। मान लीजिए काफ़ी बहुत ज़्यादा सस्ता हो गया, तो क्या उसकी वजह से कार की डिमांड पे कुछ असर पड़ेगा? नो इम्पैक्ट, कार पे कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि कार का और कॉफ़ी का कुछ आपस में लेना देना ही नहीं, ठीक है। अब ये तो कार को चलाते हैं और कॉफ़ी को पीते हैं, तो उनमें तो कुछ लेना देना ही नहीं, तो वो हो गया जीरो क्रॉस elasticity. ये आखिरी हमारा इनकम क्रॉस इनकम elasticity हम बच गई, ये पढ़ते हैं और फिर वीडियो खत्म हो जाएगी। अब देखिए हमने बोला डिमांड किस पे डिपेंड करती थी, प्राइस पे, सब्सटीट्यूट, कंप्लीमेंट्री, वो हमने पढ़ लिए प्राइस वाला। जब प्राइस के साथ रिलेशन बोलते हैं तो बोलते हैं प्राइस elasticity demand. जब सब्सटीट्यूट गुड या कंप्लीमेंट्री गुड लेते हैं तो हम कहते हैं क्रॉस elasticity ऑफ demand. तीसरी टाइप की elasticity ऑफ demand होती है इनकम, यानी हमने ये भी पढ़ा था कि इनकम की वजह से भी डिमांड पे इम्पैक्ट पड़ता है, यानी कि अगर आपकी सैलरी ज़्यादा हो जाए तो आप चीज़ें ज़्यादा खरीदोगे और सैलरी कम होगी तो चीज़ें कम खरीदोगे। तो वो होगी कि सैलरी का यानी इनकम का डिमांड पे क्या असर पड़ रहा है, उसको बोलते हैं इनकम elasticity ऑफ demand. ये आखिरी है, इसके बाद हमारा आज खत्म हो जाएगी वीडियो। वीडियो लंबी होगी होगी बट चीज़ें मैं आपको थोड़ी डिटेल में करा रहा हूँ, तो इसलिए ध्यान रखना। अब देखिए इसमें दो गुड्स आती हैं, दो टाइप की गुड्स, एक होती है नॉर्मल गुड और एक इन्फीरियर गुड। तो हम पहले नॉर्मल गुड्स में क्या रहता है वो पढ़ते हैं। नॉर्मली जो नॉर्मल गुड्स होती हैं उनमें क्या होता है, जो इनकम elasticity ऑफ demand है वो पॉजिटिव होती है। पॉजिटिव क्यों? यानी अगर आपकी इनकम बढ़ेगी तो डिमांड भी बढ़ेगी, तो दोनों प्लस प्लस होगी। इनकम कम होगी तो डिमांड भी कम होगी, तो दोनों negative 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 cancel होगी, वो भी प्लस होगी, ठीक है। तो मतलब इनकम elasticity ऑफ demand जो है वो नॉर्मल गुड के लिए हमेशा पॉजिटिव रहती है। Example, if income of a consumer increases, demand of good will also increase. अगर आपकी इनकम बढ़ गई भाई, पहले आप पाँच हज़ार रुपये महीने के लेते थे और आप जो है स्कूटर लिया हुआ था आपने, एक स्कूटर चलाते थे, पाँच हज़ार नहीं मतलब पचास हज़ार ले लिए, अब आपको महीने का लाख मिलने लग गया तो आप दो स्कूटर खरीद सकते हो तो खरीद लोगे, ठीक है।
एंड वाइस वर्सा, और अगर आपकी मतलब इनकम कम हो गई है तो आपकी डिमांड भी कम हो जाएगी, ठीक है। अब इसमें देखिए हम एग्जांपल आगे, ये नॉर्मल गुड्स हैं और नॉर्मल गुड्स में अब, अब आगे तीन टाइप की आ जाएँगी। एक हो जाएगी यूनिटरी इलास्टिक। यूनिटरी इलास्टिक क्या होगी, मतलब यूनिटरी का मतलब वन, यानी अगर टेन परसेंट आपकी इनकम बढ़ गई और उसकी वजह से आपकी डिमांड भी टेन परसेंट बढ़ी, ठीक है, तो उस टेन बाई टेन वन आ जाएगा। तो मतलब जितनी आपकी इनकम बढ़ी उतना ही परसेंट डिमांड बढ़ी, तो यूनिटरी इलास्टिक। इलास्टिक, इलास्टिक मतलब ग्रेटर देन वन होगा। ये चीज़ें मैं अब ऊपर पढ़ा चुका हूँ ना, तो इसलिए अब जल्दी कर रहा हूँ। खाली यहाँ पे इनकम है प्राइस की जगह, तो अब आपकी इनकम और प्राइस नेगेटिव होता था तो इनकम वाली पॉजिटिव है, बस ये फ़र्क है। इलास्टिक मतलब बहुत ज़्यादा चेंज आ रही है, मतलब इनकम आपकी अब टेन परसेंट बढ़ी और डिमांड जो है आपकी ट्वेंटी परसेंट बढ़ गई, तो मतलब टू आएगा answer, twenty divide by ten और पॉजिटिव आएगा, तो वो ग्रेटर देन वन हो गया टू, तो वो हो गया मतलब एग्जाम्पल होगी जैसे लग्जरी गुड, ठीक है। जैसे अगर आपकी इनकम पचास हज़ार के बजाय लाख बन जाए, मतलब अगर आपकी पचास हज़ार इनकम थी और आप पाँच लाख हो गई महीने की, तो आप लग्जरी गुड आप एसी खरीद लोगे। तो अगर आप मतलब प्राइस में जितनी चेंज आएगी उसके मुकाबले में एसी में ज़्यादा चेंज आएगी, आप ज़्यादा एसी खरीदोगे, एसी की डिमांड ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो वो वैसी जो लग्जरी गुड्स होती हैं, जो कंफर्ट गुड्स होती हैं, वो बहुत ज़्यादा इलास्टिक होती हैं, मतलब आपकी इनकम बढ़ेगी तो वो बहुत ज़्यादा इलास्टिक हो जाएँगी, ठीक है। और इन इलास्टिक, देखिए वहाँ पे भी यही एग्जांपल थी, प्राइस इलास्टिसिटी में भी तो सेम ही एग्जांपल थी। अब in elastic, income elasticity of demand, ठीक है, यानी आपकी इनकम जो है, इन इलास्टिक का मतलब क्या हो गया, लेस देन वन, जीरो और वन के बीच। वहाँ पे भी यही मीनिंग होता था प्राइस इलास्टिसिटी में, और वहाँ पे भी ये चीज़ किसके लिए होती थी, नेसेसिटीज़ के लिए, ठीक है, जो हमारी नेसेसरी चीज़ें हो और जिनका कोई सब्सिट्यूट ना हो वो इनइलास्टिक रहती है। ये हमने वहाँ पे भी पढ़ा है, वही इनकम में वही प्राइस में, इसलिए मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ। अगर आपकी इनकम टेन परसेंट बढ़ गई और उसकी वजह से जो डिमांड है वो भी आपने बढ़ाई है, ठीक है, क्योंकि इनकम में तो पॉजिटिव आता ना, टेन परसेंट आपकी प्राइस बढ़ गई, इनकम बढ़ गई और डिमांड भी आपकी बढ़ी, बट वो फाइव परसेंट ही बढ़ी, मतलब बढ़ी बात बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ी, तो उसको क्या बोलेंगे, इनइलास्टिक है या रिलेटिवली इनइलास्टिक है, यानी जीरो और वन के बीच आएगा, ठीक है। मतलब टेन परसेंट प्राइस बढ़ी और फाइव परसेंट उसकी वजह से टेन परसेंट इनकम बढ़ी और फाइव परसेंट डिमांड बढ़ी, तो five divide by ten one by two zero point five आ जाएगा, वही बात, ठीक है। तो नेसेसिटीज़ वाली केस में जैसे मैं एग्जांपल देके आपको समझाता हूँ, जैसे मान लीजिए साबुन है, ठीक है, आपके पे अब देखिए आपको साबुन एक चाहिए नहाने के लिए, ठीक है, और आपकी इनकम अभी महीने की दस हज़ार लेते हो, तब भी आप एक ही साबुन लोगे, ठीक है। अगर बीस हज़ार होगी तो हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा दो साबुन ले लो, ऐसा तो नहीं है ना कि आप अब बीस हज़ार होगी आपकी इनकम तो आप पंद्रह साबुन उठा के ले आओगे, ठीक है। तो मतलब चेंज आएगी, ठीक है, क्योंकि परफेक्ट तो मैंने बोला हाइपोथेटिकल कंडीशन होती है, चेंज आएगी बट बहुत कम आएगी, ठीक है। दूध है, वो भी अगर आपकी इनकम बहुत ज़्यादा होगी तो ऐसा तो नहीं पूरी भैंस उठा के खरीद के ले आओगे, नहीं। भाई आप पहले एक अमूल कूल का एक पैकेट लाते थे, आप दो ले आएँगे तो थोड़ी बहुत ही चेंज आएगी। इसी तरीके से पानी में दो बाटल पहले पीते थे, इनकम बढ़ गई, तीन बाटल पी लेंगे। टूथपेस्ट है वो भी, ठीक है, और इसी तरीके से कम भी होगी। अगर इनकम कम होगी तो ऐसा नहीं है कि पहले पाँच साबुन लेते थे अब ज़ीरो साबुन हो गया, नहीं, आप चार लोगे, तीन लोगे, जितने ज़रूरत है उतने तो लोगे। पानी का तो दो बाटल मतलब आपने पीनी ही पीनी है। पहले आप पाँच बाटल पीते थे, दो पे इंसान ज़िंदा रह सकता है। आपकी इनकम कम होगी तो आप ज़्यादा ज़्यादा दो तक आओगे, उससे कम नहीं जाओगे। तो इन इलास्टिक मतलब बहुत कम चेंज आ रही है आपकी चीज़ों में, जो आप चीज़ें यूज़ कर रहे हो, इनकम बढ़े या इनकम कम हो, वो चीज़ें आप उतनी ही लेते रहते हो। तो मतलब income elasticity of demand is less than one, यानी इन इलास्टिक। बट ये सब चीज़ें हमें ऊपर जो पढ़ी इनकम elasticity, ये नॉर्मल गुड्स की बात थी। और सबसे क्वेश्चन यहाँ से भी आ सकता है इन्फीरियर गुड। अब इन्फीरियर गुड क्या होगी? इन्फीरियर गुड फ्रेंड्स वो होती हैं जो आप मजबूरी की वजह से ले रहे हो, ठीक है, मतलब आप गरीब हो, आपकी इनकम कम है, इसीलिए आप उन पे गुजारा कर रहे हो, ठीक है। जो ही आप जो अमीर बनोगे, थोड़ी इनकम बढ़ेगी, आप फटाफट वो चीज़ें छोड़ दोगे। तो यहाँ पे नेगेटिव आ गई, ठीक है। नॉर्मल गुड में पॉजिटिव होती थी, इनकम बढ़ती थी, आप चीज़ें ज़्यादा खरीदते थे, बट इन्फीरियर गुड है तो इनकम बढ़ेगी, आप इन्फीरियर गुड को छोड़ दोगे, आप सुपीरियर गुड पे चले जाओगे। एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल आ गई बाजरा, बाजरा हो गया, मक्की होगी, ठीक है, मेज़ या कैरोसिन। हम कैरोसिन की एग्जाम्पल लेके चलते हैं, आपको समझ आ जाएगा। मान लीजिए आप मिट्टी का तेल यूज़ करते थे, ठीक है, क्योंकि वो सस्ता होता है, ठीक है। आपकी इनकम दस हज़ार रुपये थी, आप कैरोसिन पे गुजारा करते थे। मिट्टी का तेल आप ट्रक चलाते हो, आप ट्रक के ड्राइवर हो, इनकम आपकी बस दस हज़ार रुपया महीने का मिलता है, आप मिट्टी का तेल ही लगा के उसको चलाते हो, ठीक है, थोड़ा बहुत मिला के बीच में और मतलब हेरा फेरी करते हो, और इसीलिए आपका ट्रक भी ज़्यादा पोल्यूशन करता है, ठीक है। लेकिन अब क्या हो गया कि अब आपने देखा कि इनकम आपकी बढ़ गई, इनकम आप पचास हज़ार, आपका ट्रक अच्छे से मतलब आपका कारोबार अच्छे से चल गया, आप पचास हज़ार महीने का कमा लेते हो, तो क्या आप अब भी मिट्टी का ही तेल डालोगे? आप बोलोगे नहीं यार, अब मैं अपने ट्रक का नुकसान क्यों करूँ, अपनी सेहत का नुकसान क्या क्यों करूँ, आप डीजल पे चले जाओगे, ठीक है। जिस तो ये बात है कि आप मजबूरी की वजह से जो गुड यूज़ कर रहे हो ना, गरीबी की वजह से, वो होती है इन्फीरियर गुड, यानी उसका सब्स्टिट्यूट एक सुपीरियर है जो ज़्यादा अच्छा है, जो ज़्यादा क्वालिटी क्वालिटेटिव है, आप वो यूज़, जैसे आप गवर्नमेंट का स्कूल ले लेते हैं, ऐसे मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, नॉर्मली जो चलता है आज का, गवर्नमेंट के स्कूल में बच्चे क्यों आप डालते हो, ठीक है, बच्चे क्यों वहाँ पे पढ़ते हैं, माँ बाप गरीब होते हैं, कहते हैं कि यार प्राइवेट में ना क्वालिटी तो अच्छी है प्राइवेट की, गवर्नमेंट का इन्फीरियर है, प्राइवेट वाला सुपीरियर है, लेकिन प्राइवेट वाले के लिए हमारे पास इनकम नहीं है, ठीक है। तो आप इन्फीरियर गुड यूज़ कर रहे हो क्योंकि आप गरीब हो, आपकी इनकम कम है। तो जब आपकी इनकम बढ़ जाएगी तो इन्फीरियर गुड की डिमांड क्या होगी? जब इनकम बढ़ जाएगी तो क्या आप बच्चे मतलब पब्लिक स्कूल की, गवर्नमेंट स्कूल की या मिट्टी के तेल की तब डिमांड ज़्यादा होगी कम? तो जब आपकी इनकम बढ़ जाएगी आप बोलोगे छोड़ो ये तो हम बिल्कुल यूज़ नहीं करोगे।
तो इस वक्त कैरोसिन की डिमांड कम हो जाएगी। इनकम बढ़ने की वजह से जिन गुड्स की डिमांड कम हो जाए उनको बोलते हैं इन्फीरियर गुड। तो इनकम बढ़ी और डिमांड कम हो गई तो नेगेटिव आ गया, तो ये आ गया नेगेटिव, ठीक है। तो ये नेगेटिव होती है, बट नॉर्मल गुड में हमने ऊपर पढ़ा कि वो पॉजिटिव होता है। वीडियो आपको थोड़ा लंबी हो गई, इस वजह से आप बोर भी हो रहे होंगे, बस ख़त्म होने वाली है एक मिनट में। और आप इसको नोट बना लीजिए और बार बार देखेंगे तो आपको अच्छे से चीज़ें समझ आ जाएंगी। Zero income elasticity of demand मतलब ज़ीरो है, मतलब जितनी मर्जी आपकी इनकम बढ़े, आप जितनी चीज़ लेते थे उतनी लोगे, जितनी मर्जी इनकम कम होगी आप जितनी चीज़ लेते थे उतनी ही लेते रहोगे, मतलब डिमांड में बिल्कुल चेंज आ ही नहीं रही है, ठीक है। इनकम चाहे जितनी मर्जी अमीर हो जाओ, चाहे जितनी मर्जी गरीब हो जाओ, यानी demand has not change at all, जितनी मर्जी इनकम में फ़र्क पड़े। तो ये ज़्यादातर किस में होता है, ऐसी गुड्स में होता है। इनकम elasticity ज़ीरो कौन सी गुड में होगी, वो गुड जो एसेंशियल हों, जो ज़रूरी हों, ठीक है। जैसे अगर घर में माचिस तो होनी चाहिए भाई, माचिस के बिना आप मतलब आजकल तो लाइटर आ गए, बट आप माचिस मान लो कि एसेंशियल है, माचिस ज़रूरी है। और दूसरी बात वो सस्ती भी हो, ठीक है, ये याद रखना, मतलब इनएक्सपेंसिव है, मतलब सस्ती है, ठीक है। तो अब आपकी जितनी मर्जी इनकम कम हो या ज़्यादा हो, उसकी डिमांड में बिल्कुल फ़र्क पड़ ही नहीं रहा है, ठीक है। तो वो होगी इनएक्सपेंसिव एंड एसेंशियल गुड, यानी नेसेसरी गुड। तो आप देखिए, अब अंबानी है, इतनी ज़्यादा इनकम है उसकी, मुकेश अंबानी, तो वो घर में थोड़ी ना अब पूरा एक ट्रक भर के माचिस का ले जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा भाई जितनी उसको वो पहले ज़रूरत थी, मतलब उसको पांच माचिस के डब्बे ज़रूरत हैं, तो वो तो उतने ही ले जाएगा ना। अंबानी बन गया तो माचिस थोड़ी ज़्यादा ले जाएगा, ठीक है। तो एसेंशियल गुड है तो वो उतनी की उतनी ही ले जाएगा जितनी ज़रूरी है, ठीक है। और एक कोई बंदा, वो नमक के एक पैकेट पहले यूज़ होता था उसके घर में, अब अब ज़्यादा इनकम आ गई तो थोड़ी ना वो नमक ज़्यादा यूज़ करने लग जाएगा, ठीक है। और दूसरी बात, अगर इनकम कम हो गई, बंदा गरीब हो गया, तो गरीब बंदा भी माचिस की एक डब्बी में तो जितना मर्जी गरीब हो, माचिस इतनी इनएक्सपेंसिव है, मतलब इतनी सस्ती है कि हाँ ज़रूरी भी है और सस्ती भी है, तो इसलिए इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप गरीब हो जाओ, दस हज़ार के बजाय पाँच हज़ार तनख्वाह आ जाए, एक हज़ार क्यों ना आ जाए, आप जितनी माचिस पहले लाते थे उतनी तो ले ही आओगे। तो इसका मतलब इनकम पे जितना मर्जी असर पड़े, आपकी जो डिमांड है उस पर फ़र्क बिल्कुल नहीं पड़ रहा है, ठीक है। तो इस बिल्कुल ही नहीं पड़ रहा तो मतलब ज़ीरो। तो इस पे हम आगे वाली वीडियो में एमसीक्यूज़ भी लेके आएंगे और हिस्ट्री की मेरी वीडियो भी आ जाएंगी आगे, कल आ जाएगी हिस्ट्री की भी। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना और शेयर और सब्सक्राइब करना चैनल को। शुक्रिया।